कैसे हैं आप सब लोग और आपके अपने YouTube चेरल में आप सभी का स्वाधत है फिर से मैं लेकर आई एक वीडियो जो कि आपके आपके कमेंट के ऊपर लेके आई हूँ जो कि आपके हमें सा कमेंट आते हैं कि दी हमें बताइए तो इनी सभी समस्याओं को लेकर आई हूँ मैं और आपकी एक और लेकर के आये एक कंशों को ब्हुने हे माले कि प्राइब बालजणना की ऑपिता के कंश्या होई लोगों को पता हैा आज अजकल कर खान पान में इतना कैमिकल है कुछ भी सुद्ध नहीं मिल रहा है और अतनी बिज़ी लाइफ हो गई हम खुद को बिल्कुल भी टाइम दे ही नहीं पाते हैं तो सर का दर्द हुआ आँखो का दर्द हुआ यह सब चीजे नॉर्मल सी हो गई हैं हमारी आम जिंदगी में बच्चा हुआ बड़ा बुड़ा हुआ यंग हुआ तो बहुत थी नॉर्मल चीजे हो नेचुरल ब्लैक सीड और कलोंजी तेल यह इस तरह की की पैकेजिन में मुझे रिसीव हुआ है और इसके यह ट्रेस्ट यह अप्रूवल है यह इस पर कोई केमिकल नहीं है एक दम यह हमारा आयुर्वेदिक है कलोंजी तो आप जानते ही हो क्या होती हो काली-काली जिसे हम अचार वगेरा में काम लेते हैं तो वही है और इसके इतने सारे फायदे हैं तो मैं आपको इसे दिखाऊंगी बैक कैमरे इसके क्या क्या फायदे है और आप इस पर आफंद करके भरूसा करते है और यह क्या है क्या नहीं किस तरीके से आपके काम आता है किस तरीके से यह वर्क करता है वह सब मैं आपको डेटेल में बताऊंगे बैक केमरे से यहां पर जो भी है पर यह एक टेल है और आपके लिए धेरो समस्याओं का हल करने वाला है कुछी भी समस्या बालों से हुई या दर्द की कोई भी समस्या हुई आपकी चुठकियों में आपको आराम दिलाएगा तो चलिए वैक केमरे दिखा देते हैं फिर किस वात की देरी है और इसकी आपको लिंक है जो डिकेक्शन बॉक्स में आपको कमेंट बॉक्स में पिन कर दूंगी और डिकेशन बॉक्स में आपको इसकी लिंक मिल जाए तो चलिए वैक केमरा दिखा देते हुए चेक आउट जरूर कीजिए गा लीजिए गा और ट्राइ करिए गा और फिर मुझे बताईएगा देखिए इसकी पैकेजिन इस तरह की थी जो कि मैंने खोल लिये ब इसको यूज करना है तो यह सारा कुछ यहां पर लिखा हुआ है यहां पर फिलाल हम इसकी पैकेजिन पैसो की बात कर लेते हैं और एक्सवाइड की बात पकड़ लेते हैं जैसा कि मैंने बताई यह अफ्रूवल है यह देखिए और यह हमारी 110 ml की बोतल है और काफी बड़ जैसे कि अन्य औरों में भी बताया है और इसकी एक्सवाइड डेट है 2020 में बनाता है 2023 तक बहुत लोंग है बहुत टाइम तक आपके साथ चलेगी अल्कोलोंजी तो आप जानते ही और इसके फायदे देख लेते ही किस-किस में आपको काम आएगी बालों में तो आएगी आ दूसरे तीसरे दिन आप इसे अपने काम में लेंगे तो यह आपके बालों में आपको रिजल्ट देखने को मिलेगा और मैंची और आप इसके यह हमारे कई तरह की सरीमें रोगों से भी लड़ने की शमता को बढ़ा देता है जैसे हुआ लीवर में लीवर में जा यलाज वीमारी को भी रोखने में यह बहुत सहायक, ठीक है यह हमारी मैंने बताया लाइक इसके 1000 गूड हैं तो कैंसर जैसी वीमारी को भी रोकने में हमारी बहुत ज्यदाकर्णा करता है अगर हम इसे हम अपने काम में लेते हैं तो इसके कई सारे फायदे होते हैं अस्तमा जैसी प्रोब्लम को भी यह जैसे की यहां सारा कुछ मेंसन हो रखा है अस्तमा जैसे बीमारी को भी भगाने में बहुत सहायख है आपके अस्तमा जैसे हिर्दय रोक को रोकने में ये बहुत ज़्यादा आपके काम आने वाला है मैं बोल रहे ना आप इसे तेल के एक ओईल है और हजारों इसके गुण है आप लगाईये आपके घर में ज़्यादतर आसपास में ये सारी विमारिया आजकल नौर्मर हो गई हैं तो ये बहुत आपके कैंसर जैसी अस्तमा जैसी हिर्दय रोक जैसी कि इन सभी विमारियों को आपके ये भगाने में आपको बहुत ज़्यादा लाबदायक है और ये तो ये हमारी हेयर इसकीन सभी समस्याओं को हल करने में बहुत ज़्यादा सहायक आपका सिर्डर्द हो आँखों में दर्द हो और ये पुरानी से पुरानी जोडो में दर्द हो मतलब पुरानी से पुरानी बीमारियों को भगाने में आपके बहुत ज्यादा काम आने वाला है तो यही सब इसका यह सारा कुछ यहां पे लिखा हुआ है जो कि मैंने बताया ही है आपको यह देखिए सारा कुछ यहां पे मेंसन आपको कर रखा है आपको कुछ भी बत्वो करने की जरूरत नहीं है पुराने से पुराना इलाज आपको छू मंतर भगा देगा तो यही था मेरा आज का वीडियो आसा करती हूँ यह आपको अच्छा लगा हो और यह आप कहीं भी पर्स में पीछे से आवाज आ रही हो गाड़ी हो कि तो प्लीज इंग्नोर करिएगा और यह इस तरीके का है इसको आप बैग में डाल के कहीं भी ले जा सकते है और आपके घर में बड़े बूड़े हुए आपको पताएए उनके कितने यह मतलब गांठों में दर्द होता है हो ऐसा कुछ नहीं यह एकदम हलका हलका सा सॉथ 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 सा है हम सी तो मैंने इसके घुर्ण बटा दिये हैं इसमें कैसे है यह कैसे यूच火ैंते की साहरे मैं और सर के हातों में हलके हाथों से मसाज करिए गए में यहाथ कहीए और नहीं tout सबी चीजों में आपको सहायक है तो इसका लिंक डिक्ष्वेक्शन बॉक्स में मिलेगा आप लोग जाए चेक आउट कीजिए और मुझे दीजिएगा इजाज़त